गर में इस्तमाल होने वाला नमक हमारे भोजन का स्वात तो बढ़ाता ही है साथ ही हमारे स्वास्ते को अच्छा रखने में साहिक होता है नमक कई परकार के होते हैं उनमें से एक है सैंधा नमक सैंधा नमक को सबसे सुद नमक माना जाता है क्योंकि इसमें कोई मिलावट नहीं होती है इस नमक में वह सारे जरूरी तत्व होते हैं जो हमारे सरीर के लिए जरूरी होते हैं इसमें कैलसियम, आइरन, पोटेसियम, मैगनीसियम, कॉपर जैसे लगबग चोरानों तरह के खनी काथे मन माना गया है इस वीडियो में सेंधाननमक, के कुछ स्वास्ते लाप के बारों में बताएंगे इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखैं सेंधा नमक खाने पचाने में बहुत परभावी होता है यदि किसी को पाचन से संबंदी समस्य हो तो सेंधा नमक के दवाई की तरह काम करता है इसके सेवन से पाचन तंत्र में सुधार आता है यह आपके गैस और कब्ज में भी रहत देता है पेट में यदि कीड़े हो जाएं और अधिक उल्टिय हो रही हो तो सेंधा नमक के पानी में नीम्बू का रस मिला कर पीने से काफी आराम मिलता है सेंधा नमक तनाव को कम करता है इसका सेवन करने से सेरोटोनीन और मेलोटोनीन हार्मोन्स का बैलेंस बना रहता है जो तनाव को नियंटरित करने में मदद करते है यदि किसी को भूक नहीं लगती हो तो इस समस्या को सेंधा नमक का सेवन करके दूर किया जा सकता है सेंधा नमक का चुटकी भर मात्रा में सेवन करने से डाइजेशन सही रहता है और पेट की बिमारियां भी दूर होती हैं जिससे भूख भी लगने लगती है सेंदा नमक कोलेस्टरोल कम करने में भी मदद करता है जिससे हार्ड अटेक की संभावना भी कम हो जाती है साइनेस की समस्या से राहत पाने के लिए सेंधा नमक का सेवन फाइदेमंद रहता है सेंधा नमक से गारगिल करने से सूजन, दद, सूखी खांसी और टॉन्सिल से आराम मिलता है सेंधा नमक से भाप लेकर भी आप इससे फाइदा उठा सकते हैं अगर किसी को स्टोन की समस्या हो तो पानी में सेंधा नमक और नीमबू को मिला कर पीने से कुछी दिनों में पत्री गल्ने लगती है गुनगुने पानी में सेंधा नमक डाल कर गारगिल करने से मसूडे साफ रहते हैं और साथी दांतों की चमक भी बरती है यदि गले में खरास हो तो वह भी दूर हो जाती है सेंधा नमक सरीर के fat cells को कम कर देता है जिसे वजन कम होने में मदद मिलती है इसके लिए एक गिलास पानी में थोड़ा सा सेंधा नमक और नीमू के रस को एक साथ मिला कर पीना चाहिए सेंधा नमक मास्पेशियों के दर्द और एठन के साथ हड्डियों से जूरी समस्यां में रहा देने का काम करता है इसका नियमित सेवन करने से यह समस्या धीरे-धीरे कम होने लगती है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे जरूर लाइक करें और सेयर करें और हमारे आने वाले उप्योगी वीडियो की जानकर आपको आगे भी मिलती रहे इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए घंटी वाले निसान को भी क्लिक करें आपने हमारे यह वीडियो देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद